दरअसल telecom stocks आपको याद होगा हाल की बड़ी खबर टैरिफ हाइक और एक नहीं तीनों कंपनियों ने दरअसल टैरिफ बढ़ाया है लेकिन अब सरकार बड़े रिफॉर्म्स की तैयारी कर रही है। सूत्रों के मुताबिक दूरसंचार विभाग ने 16 जुलाई को एक अहम बैठक बुलाई है जिसमें इंडस्ट्री के सभी बड़े लीडर्स शामिल होंगे। अब किस तरह के रिफॉर्म्स है उस बैठक में क्या चर्चा होने वाली है? असीम मनचंदा हमारे साथ है जो सेक्टर को क्लोजली ट्रैक करते हैं। असीम बताइए क्या सुन रहे हैं आप?
देखिए, नए telecom मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपना कार्यभार संभाल लिया है और telecom सेक्टर में बड़े रिफॉर्म करने की तैयारी कर रहे हैं। दूरसंचार विभाग ने इसके लिए छह कमेटीज का ऑलरेडी एडवाइजरी कमेटी का गठन ऑलरेडी कर दिया है। इस कमेटी के अलग अलग वर्टिकल के लिए अलग अलग कमेटी का गठन हुआ है। Telecom सर्विस प्रोवाइडर के लिए एक कमेटी बनी है, एक कमेटी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के लिए बनी है, एक कमेटी जो telecom इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है उनके लिए बनी है। तो उसके पहली जो telecom सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए कमेटी बनी है उसकी पहली मीटिंग सोलह जून को स्टेक होल्डर्स की होने वाली है। इंडस्ट्री के सारे जो बड़े लीडर्स हैं उनको इस बैठक के अंदर आने के लिए कहा गया है। उससे पहले उनसे कहा गया था कि आप 10 जुलाई तक अपने सुझाव हमें दीजिए कि आप इस सेक्टर में कौन कौन सी चीज़ों पर कौन कौन सा रिफॉर्म्स देखना चाहते हैं। तो वो सुझाव दूरसंचार विभाग को मिल चुके हैं और 16 जुलाई को पहली बैठक आने वाली होने वाली है। इस बैठक में आकाश अंबानी, सुनील भारती मित्तल, एन चंद्रशेखरन, कुमार मंगलम बिरला, गोपाल विट्ठल के साथ साथ अक्षय मुंद्रा और अक्षय मुंद्रा को इस बैठक में आने के लिए कहा गया है। इस सरकार इन बैठक के अंदर उनसे एक फीडबैक देगी कि आप telecom सेक्टर में खासतौर पर जब telecom नया बिल लागू होने वाला तो आप कौन कौन से रिफॉर्म्स यहाँ पर चाहते हैं जिससे कि telecom कंपनियों की लाइफ को आसान किया जाए। तो बड़े रिफॉर्म्स आप जल्दी इस सेक्टर के अंदर आते हुए देख सकते हैं। तो 16 जुलाई को ये पहली स्टेक होल्डर के साथ दूरसंचार विभाग की बैठक होने वाली है।
सोलह जुलाई को ये महत्वपूर्ण बैठक जिसमें इंडस्ट्री के सभी दिग्गज मौजूद होंगे और महत्वपूर्ण रिफॉर्म्स अगले पाँच साल में क्या किए जाए उस संदर्भ में महत्वपूर्ण बैठक है। Telecom stocks को एक बार देखते हैं जरा, एक बार स्क्रीन पर रखिएगा तमाम स्टॉक्स, reliance रखिए एक बार, bharti airtel रखिए यहाँ पर। असीम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और एक बार लेके आइएगा आप इंडस टावर्स को भी। मेरे ख्याल से अगर मैं सेटअप के मुताबिक जाऊँ तो इस वक्त अभी भी reliance और bharti airtel बहुत एक अच्छी सिचुएशन में है। भारती आपकी स्क्रीन पे एक बार आएगा 1436, हालांकि थोड़ा सा रिट्रेस हुआ था यहाँ पे ये। आशीष चतुर्मोता जी आपकी राय, आई मीन भारती एक बहुत स्ट्रॉन्ग मूव के बाद अभी जब स्पेक्ट्रम एक ऑक्शन हुआ था उसमें इन्होंने भी भाग लिया था, हालांकि बहुत तर्कसंगत तरीके से उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। अब हमारे पास तीन प्लेयर्स हैं as of now, Vodafone, Bharti और reliance. आपका व्यू क्या है इस वक्त?
और अभी आपका पिकिंग ऑर्डर क्या है telecom में?
जी, तो बिल्कुल वीरेंद्र, तो हमने पहले भी चर्चा की, हमारी टॉप पिक इस पूरे सेगमेंट में reliance पे रही, एज अ डिस्क्लोजर स्टॉक हमारे पोर्टफोलियो में है और हमें लगता है कि reliance ने जिस तरह से टैरिफ हाइक का कदम इलेक्शन के बाद उठाया है, एक अच्छा एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेड मूव था और 20 से 25 परसेंट का हाइक कुछ कुछ पर्टिकुलर सेगमेंट में इन्होंने किया। और हमारा ये मानना है कि ऑब्वियसली 5G के ऊपर जिस तरह के केपेक्स ये कंपनीज कर रही है, चाहे reliance या भारती, तो ये एक टैरिफ हाइक का कदम बिल्कुल सही था। और ओवरऑल आरपूस की जो ट्रेजेक्ट्री है वो भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि 300 को क्रॉस करती हुई नजर आएगी। तो इसके चलते हमें लगता है कि इन कंपनीज के अंदर में आने वाले समय में अच्छे ऑपरेटिंग मार्जिन डेवलप होंगे और ये जो केपेक्स ये कंपनीज करेगी ये बहुत हद तक इन अपने इस टैरिफ हाइक के थ्रू इसको कवर अप कर सकती है। तो हमारे पैकिंग ऑर्डर में पहला तो रहेगा reliance, जिस, जिसके अंदर हमने पोर्टफोलियो के जगह में जगह बनाई है, और भारती भी हमें पसंद है, बट इस समय हमारी कोई पोजीशन भारती के अंदर में नहीं है। हमें लगता है भारती यहाँ पर पे स्टेबल होना चाहिए और करंट लेवल्स पर ऑलमोस्ट 1400 की ट्रेजेक्ट्री पे एक अच्छा बेस स्टॉक का बन चुका है और इवेंचुअली 1550 1600 की ट्रेजेक्ट्री भारती के अंदर में भी देखने को नजर आ सकती है। वोडाफोन को इस समय हम अवॉइड कर रहे हैं, तो reliance हमारी टॉप पिक रहेगी इस पूरे सेगमेंट के अंदर।
Telecom में reliance टॉप पिक है, याद रखिएगा। कमेंट्स reliance पे पॉजिटिव हैं आशीष के, लेकिन सिंस ये पॉजिटिव कमेंट्स हैं तो इस चैनल का स्वामित्व प्रबंधन reliance इंडस्ट्रीज़ के हाथ में है, तो एक निजी राय ज़रूर सम्मिलित रखिएगा आप reliance इंडस्ट्रीज़ के संदर्भ में। स्टॉक आज अपने करियर हाइस के आसपास ऑलमोस्ट फ्लोट करता हुआ। मीनवाइल पॉलीकैब का ट्रेड एक बार स्क्रीन पे लेके आइएगा। अभी कुछ देर पहले जब इस कार्यक्रम का आई थिंक शुरुआती भाग था, शिल्पा जी ने ये ट्रेड पिक किया था 6541 पे, और ज़रा एक बार ये ट्रेड लेके आइए। दो बजे रिकमेंडेशन क्या गई स्क्रीन पे, उसके बाद टिक बाय टिक चार्ट रखिएगा, और लगभग ठीक दो बज के तीन मिनट के आसपास ये कॉल गई थी 6541 पे, और now it's six six one three. Shilpa ji बेहद खूबसूरत ट्रेड, स्विंग जनरेट इसने बहुत स्ट्रॉन्ग किया, और अच्छी बात थी कि ये पुल बैक ट्रेड था। अब ये शिल्पा जी ऑलमोस्ट टेन डीएमए को टच करता हुआ, आपका व्यू क्या है? इस, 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 इस पे प्रॉफिट कैश में कन्वर्ट करें क्या?
जी Virendra ji, looking at the volatility मुझे लगता है एक बार कर देना चाहिए, बट ऑफकोर्स इसमें वॉल्यूम पार्टिसिपेशन बहुत स्ट्रांग है, तो मुझे लगता है कि ये टूवर्ड 6700 डेफिनेटली मूव करेगा। अ, अगर किसी को और थोड़ा राइड करना था आप ट्रेल कर दीजिए, अदरवाइज सेफ ट्रेडर्स आप बुक कर लीजिए क्योंकि काफी अच्छा gains in very less time है, तो मुझे लगता है एनकैश करना भी वाइज रहता है।
ओके, तो पॉलीकैब में एक अपॉर्चुनिटी, थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आप कर सकते हैं अगर आप चाहें, वरना 6700 का तो टारगेट शिल्पा ने वैसे भी दिया हुआ है, उसके लिए भी वो एक अपॉर्चुनिटी राइड की जा सकती है। चलिए अब बात करते।